नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं ज्योतिषकार कमल आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूं आपके अपने इस प्यारे यूट्यूब चैनल में। और इस कड़कड़ाती हुई सर्दी में दुबक के बैठे इस कक्ष में, अलग एकांत में, गर्मी में, और आराम से आपके लिए वीडियो बना रहे हैं। दोस्तों, आपके वहाँ कैसी सर्दी पड़ती है? आप लिखते नहीं हो कमेंट में, इसका मतलब है कि आपके वहाँ सर्दी पड़ती नहीं है, खाली हम ही सर्दी में डूब रहे हैं, नहा रहे हैं, ठंडा ठंडा सिकुड़ रहे हैं ऐसे। चलो अच्छी पड़ती है सर्दी तो थोड़ा सा लिखो यार, जोश बनेगा, हाँ वहाँ कम पड़ती है, अब आराम से बैठते हैं। चलो कोई बात नहीं, सर्दी की बात तो ख़त्म, गर्मी की बात करते हैं। सर्दी में जो गर्मी का एहसास दिलाए वो साधना, जानदार साधना, टॉप साधना। मध्य प्रदेश से एक मित्र ने इस साधना को किया, साधना को अनुभव किया, इस साधना में सिद्धि प्राप्त की और इस साधना को करके उन्होंने कई बार काम किए। काम करने के बाद में उन्होंने हमसे संपर्क किया, दोस्ती हुई, दोस्ती में उन्होंने ये साधना हमको बताई। जगत कल्याण के लिए ये साधना है, दुष्टों के लिए नहीं है, सज्जनों के लिए है। क्योंकि हम जो काम करते हैं वो इस देश में संस्कृति को आगे बढ़ाने के लिए, धर्म को आगे बढ़ाने के लिए, ज्ञान को आगे बढ़ाने के लिए, विद्या को आगे बढ़ाने के लिए। ये साधना जो है ये जमीन से धन प्राप्ति की साधना है। और जहां साधक जाकर के खड़ा हो जाता है, 7 मंत्रों का जाप करके फूंक मार देता है, वहीं उसको अपने आप लक्षण पता चल जाते हैं कि इस जमीन में इस स्थान पर धन है, इस स्थान से को खोदने से धन मिलेगा, इतना फुट पर नीचे धन है, इतना फुट पर नीचे पानी है, इतना फुट पर नीचे फलानी खनिज है। जमीन से संबंधित हर प्रकार की बातें उसे पता चल जाएगी। विशेष इसमें धन प्राप्ति है। धन, रतन, हीरे, पन्ने, माणक, मोती, सोना, चांदी, तांबा, लोहा, जो कुछ भी हो जमीन के अंदर इन चीजों का अगर भरमार है तो पता चल जाएगा। यह साधना बहुत टॉप की साधना है, गजब की साधनाओं में एक साधना गिनी जाती है। और ये भूगर्भ निधि को जानने के लिए एक महायक्षिणी की जोरदार साधना है। इस साधना को करने के बाद में साधक में ऐसी शक्ति पैदा कर देती है यक्षिणी कि उसके कारण से उसे जमीन के अंदर अपने आप ही सब कुछ परिलक्षित होने लगता है, दिखाई देने लगता है। ये साधना जिस मित्र ने भेजी, पहले तो उनका धन्यवाद। और अब इस साधना का प्रोसीजर क्या है, कैसे की जाती है, ये मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, ये इस साधना को करने से पहले आपको एक काम करना पड़ेगा। चंद्र ग्रहण जब भी हो, सिर्फ चंद्र ग्रहण के अंदर ही इस साधना के जो, जो आज मैं मंत्र बताऊंगा उस मंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा जाप करना पड़ता है। चंद्र ग्रहण के अंदर कोई माला नहीं, कोई कुछ भी लंबा चौड़ा कुछ भी नहीं, धूप जला दो बस। भोग जब तक ग्रहण हो तब तक भोग नहीं लगता। ग्रहण के बाद में स्नान करने के बाद में आप भोग दे सकते हो, पहले कोई भोग नहीं लगता। और दोनों देने की भी इसमें कोई आवश्यकता नहीं, खाली मंत्र को जागृत करना है, इससे कोई सिद्धि नहीं होगी। एक दिन में एक ग्रहण में जो चंद्र ग्रहण आए, चंद्र ग्रहण के दिन इस मंत्र को ज़्यादा से ज़्यादा जप करके आपको सिद्ध कर लेना है। सिद्ध करने के बाद में क्या करना है, सिद्ध नहीं मतलब जागृत कर लेना। जागृत कर लेने के बाद में अब आपके पास ये हथियार आ गया और अब आपको साधना करनी है। दोस्तों ये साधना अमावस्या के दिन से शुरू होगी। अमावस्या के दिन से नहीं, अमावस्या की रात से शुरू होगी, लेकिन उसके पहले एक दिन पहले आपको कुबेर पूजन करना है। अच्छी तरह से किसी पंडित जी को बुला करके कुबेर पूजन करवा लीजिए और कुबेर पूजन करने के बाद में कुबेर जी से आशीर्वाद लीजिए कि हे कुबेर जी भगवान, हम जमीन का भूगर्भ निधि, जमीन का धन देखने के लिए, जांचने के लिए, जमीन के अंदर पानी जांचने के लिए, जमीन के अंदर खनिज जांचने के लिए, भूगर्भ निधि बोलते हैं, भूगर्भ निधि को जांचने के लिए, जानने के लिए एक यक्षिणी की साधना कर रहे हैं, जो यक्षिणी भूगर्भ निधि को बताती है, शक्ति पैदा करती है साधक में। आप कृपा करके हमें वो यक्षिणी सिद्ध होने का आशीर्वाद दीजिए। ऐसी अनुनय विनय प्रार्थना करके पीले कलर का कोई भी भोग आप कुबेर जी को चढ़ाइए। कुबेर जी को चढ़ाने के बाद में ये तो कुबेर जी तो प्रधान हो गए, अब आप शिव जी और पार्वती जी से आशीर्वाद लेंगे, गणेश जी से आशीर्वाद लेंगे। शिव पार्वती गणेश से आशीर्वाद ले, लेना जरूरी बनता है, क्योंकि सबके मालिक वो है, <laughs> सबका मालिक एक है, तो उनसे आशीर्वाद लेना जरूरी होता है। तो अब दूसरे नंबर पर, पहले नंबर पर जो उनका जो सुप्रीमो बनता है ना, उसका आशीर्वाद ले लिया। अब दूसरे नंबर पर जो सबका सुप्रीमो बनता है उसका आशीर्वाद लेना जरूरी है। अगले दिन से, अमावस्या के दिन से आप साधना शुरू करोगे। इस ये साधना, एक बात, पहली बात तो नोट कर लेना कि ये साधना कभी भी घर में नहीं होती। कोई आदमी अगर सोचता है कि हम अपने घर के अंदर इस साधना को कर लें तो इस गलतफहमी में मत रहना। ये साधना करने के लिए आपको एक ऐसा कक्ष चाहिए जो बिल्कुल एकांत में हो, जहाँ कोई भी आता जाता नहीं हो और कोई भी डिस्टर्ब करने वाला आपको नहीं हो। इस साधना की इतनी गंभीरता है कि एक शब्द भी इस साधना का किसी को भी आपने कह दिया कि मैं फलानी साधना कर रहा हूँ, मैं जमीन का धन देख लूँगा, मैं ये कर लूँगा, मैं वो कर लूँगा, तो आप खुद दिख जाओगे, क्योंकि साधना खतरनाक है, मामूली नहीं है, ध्यान रखना। एक गलती आप पर भारी पड़ सकती है, इसलिए गलती हो ही नहीं। आप पहले से ही तैयारी अच्छी तरह से कंप्लीट करके रखना। जो मैं वीडियो में अक्सर बातें बताता हूँ वो बातें आप ध्यान से सुन करके आप अच्छी तरह से इस साधना को करना, ताकि कोई गलती नहीं हो, और गलती नहीं हो तो साधना आराम से हो जाएगी। क्योंकि साधना होती ही मनुष्य के करने के लिए। अगर साधना मनुष्य के करने के लिए नहीं है तो फिर साधना का औचित्य क्या है, मतलब क्या है।
प्रत्यक्षीकरण होता है, यक्षिणी आपके सामने प्रकट होती है, आपको आशीर्वाद दे करके जाती है, आपको शक्ति दे करके जाती है। तो इतना सब होगा तो भाई दम तो लगेगा ना। तो इस साधना को करने के लिए तैयारी पहले कर लें। अमावस्या की रात्रि से साधना शुरू होती है। अमावस्या की रात्रि को आप अपने घर में उत्तरमुखी बैठ करके लकड़ी के एक बाजोट के ऊपर ब्लैक कलर का वस्त्र बिछा करके उस वस्त्र पर आप अत्यंत सुंदरी एक स्त्री का चित्र रख दीजिए और धूप दीप नैवेद्य से उनकी पूजा कीजिए, अच्छी तरह से उनको प्रसन्न करने की कोशिश कीजिए और उनके सामने पहली अरदास ये कर लीजिए कि मैं मंत्र नहीं जानता, विधि नहीं जानता, विधान नहीं जानता, हे देवी आप दयालु हो, आप कृपालु हो, इस संसार के कल्याण के लिए, गरीबों का भला करने के लिए, अच्छे लोगों का साथ देने के लिए, ज़मीन में से भूगर्भ निधि को देखने के लिए आप हम पर कृपा करके हमें अपनी सिद्धि प्रदान करें ताकि हम इस दुनिया में आपके नाम से अच्छे अच्छे कार्य कर सकें। हे देवी आप महान हो, हे देवी आपका कोई मुकाबला नहीं, हे देवी समस्त यक्षिणियों में आपका नाम है, हे देवी आप क्या है, ये जो फेंकालॉजी होती है ना, इससे ये देवता लोग बड़े प्रसन्न होते हैं। मंत्रों में क्या होता है, ये जो बड़े बड़े मंत्र जो होते हैं उनका यशोगान ही होता है, और उनका यशोगान जब हम मृत्यु लोक के लोग करते हैं तो उनको बड़ा अच्छा लगता है कि हाँ हमारा बात ही अलग है, और वो आपको वरदहस्त करके सिद्धि दे देते हैं। तो जितना आप प्रशंसा के पुल बांध सकते हैं उतना पुल बांधिए, और पुल बांधते रहिए, रोज ही बांधिए। हे देवी आप बड़ी कृपालु हो, आज आपकी साधना की आनंद आ गया, हे देवी आप बड़ी कृपालु हो, ताकि क्या है कि उसका भी दिल पिघल जाए, यार इतनी साधना कर रहा है, इतना लंबा लंबा फेंक रहा है, तो चलो थोड़ी सी अपनी तरफ से भी दे देते हैं बेचारे को, क्या है, तो आपकी साधना सिद्ध हो जाती है। तो अमावस्या की रात्रि से ये साधना आपकी शुरू होती है। अमावस्या की रात्रि से आपकी 33 दिन तक ये साधना होगी, और 33 दिन में अट्ठासी हज़ार एटी एट है ना थाउजेंड मंत्रों का जाप आपको करना पड़ेगा। अट्ठासी हज़ार मंत्रों का जाप आपको करना पड़ेगा। रुद्राक्ष की माला से करना पड़ेगा, काले वस्त्रों को पहन के करना पड़ेगा। वस्त्र जितने कम हो उतने बढ़िया है, लेकिन बिल्कुल निर्वस्त्र नहीं होना चाहिए। एक न एक वस्त्र तो आपके शरीर पर होना ही चाहिए, चाहे एक वो, वो तहमद बोलो, चाहे गमछा बोलो, अंगोछा बोलो, कुछ भी बोलो, एक वस्त्र तो कम से कम शरीर पर रहना ही चाहिए। और कम से कम जितने कम वस्त्र होंगे उतने ज़्यादा बढ़िया रहेगी। लेकिन सर्दी में करने की साधना नहीं है, जितने कम ज़्यादा, जितने कम वस्त्र रहेंगे उतना ही हमारा बदनाम होगा और चैनल बंद हो जाएगा। उस आदमी ने सर्दी में ऐसी साधना करवा के मरवा दिया बेचारे को, तो आप गर्मी का इंतज़ार कर लेना और उसके बाद में इस साधना को करना। इस प्रकार से आप ये साधना करेंगे। गाय के घी का दीपक हो, सबसे बढ़िया तो इसमें बकरी के घी का दीपक रहता है, लेकिन बकरी का घी न तो बनता है, न निकलता है, न किसी के हाथ आता है, तो गाय के घी का दीपक जो सबसे शुद्ध माना जाता है वो दीपक आप कर देना।
इस प्रकार से आप लगातार इस साधना को करते जाइए, करते जाइए, करते जाइए, करते जाइए। तैंतीस दिन में अट्ठासी हजार मंत्रों का जाप आप ठोक लीजिए। जाप ठोक लिया, आपके सामने यक्षिणी आ गई, नहीं आई कोई बात नहीं, फिर आप एक पैरा और कीजिए। क्या होता है, कई बार ऐसा होता है इस साधना में या ऐसी कुछ साधनाओं में कि जो यक्षिणी होती है ना, वो कहती है कि भाई देखो तुम साधना करने बैठ गए, लेकिन ये जो तुम्हारा आसन है वो सही नहीं है। मान लो तुमने तो एक ब्लैक कलर का आसन ले लिया है, उनका आसन ले लिया है, लेकिन यक्षिणी आपको तुरंत कह देगी कि मेरी साधना करनी है तो आसन बदलो, मुझे वो आसन चाहिए, तो आप उस आसन को लेकर के आप आना। यक्षिणी कहेगी कि नहीं दीपक ये नहीं चाहिए, यक्षिणी कहेगी धूप ये नहीं चाहिए, फलानी धूप लेकर के आओ, यक्षिणी कहेगी प्रसाद में ये लाओ वो लाओ। जो भी आपको इंस्ट्रक्शन दे उस इंस्ट्रक्शन को तुरंत मान लेना है और जो यक्षिणी कहे उसकी बात को मान लेना है। यक्षिणी पहली बार साधना करने से अगर आ जाती है तो सबसे बढ़िया है, वरना आप अपनी गलतियों को टंटोलिए, जो मैं अक्सर बताता हूं कि कहीं कोई तांत्रिक पुस्तकें तो नहीं है, रजस्वाला के हाथ का भोजन तो नहीं करते हो, आपके घर में कोई तांत्रिक तो नहीं रहता है, घर की दीवार से सटके कोई वाम मार्गी साधना करने वाला तो नहीं रहता, उससे साधनाएं बहुत ज़्यादा व्यतीत हो जाती है, खराब हो जाती है, तो उससे साधना होती नहीं है। इन सब बातों का ध्यान देकर के आप इस साधना को करेंगे तो पहली बार में होगी तो सबसे बढ़िया है, नहीं तो दूसरी बार में पक्का सौ परसेंट आपकी साधना हो जाएगी और साधना के बाद में आपको सिद्धि। लेकिन एक कसम खानी है आपको पहले कि आपको ये साधना सिद्ध हो जाए और साधना सिद्ध होने के बाद में आप किसी का भी व्यक्ति का धन निकालो जमीन में से, तो नीच आदमी का, दुष्ट आदमी का, गलत आदमी का धन चाहे आपको एक करोड़ मिल जाए चाहे एक अरब मिल जाए, आप नहीं निकालोगे, क्योंकि आप नहीं समझते। मैं बताता हूं, मैं समझता हूं इस बात को। देखो मेरी बात सुनो, बात यह है कि किसी भाई से मैंने ये मंत्र लिया है, किसी भाई से मैंने ये साधना ली और मैं इस साधना को जानता हूं अच्छी तरह से, इसका पूरा प्रोसीजर जानता हूं। मैंने पूरा प्रोसीजर आपको बता दिया, मैं आपका गुरु हो गया, ऐसे ही हो गया, आप मानो नहीं मानो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं आपका गुरु हो गया। अब आपको ये मैंने साधना करवा दी, आपने ये साधना कर ली, आपके सामने यक्षिणी प्रकट हो गई, सिद्धि प्रकट हो गई, नीच आदमी के धन निकाल दिया। नीच आदमी अच्छा काम तो कर नहीं सकता, <coughs> नीच आदमी जिंदगी में जितने काम करेगा बुरे करेगा, पड़ोसियों को परेशान करेगा, गांव वालों, गांव के लोगों को परेशान करेगा, जानवरों को परेशान करेगा, शिकार करने जाएगा, मांस मदिरा पिएगा, खाएगा, उल्टा सीधा पीधा पता नहीं क्या क्या करेगा, और उस सब का पाप बनेगा आपको, क्योंकि आपने उसको धन निकाल करके सौंप दिया, हाथ में दिया है। और उस सब का पाप जो आपको लगेगा वो हमारे हिस्से भी आएगा और वो उस भाई के हिस्से भी जाएगा जिन्होंने ये साधना हमको प्रेषित की है, दी है। चारों तरफ हम लोगों में ये पाप बिना पाप किए पाप बढ़ जाएगा। इसलिए नियम बना लो कि बुरा आदमी आपको अच्छी तरह से पता चल जाएगा, दो तीन दिन उनके आसपास रह लो, आपको पता चल जाएगा आदमी बेकार है।
और एक दो बार ऐसे मना कर दो कि यहाँ तो कुछ नहीं निकलेगा, निकलने की संभावना नहीं लग रही है, तो तुरंत आप पर भड़क जाएगा, तो समझ लो कि आदमी बेकार है, फिर उसका काम नहीं करना है आपको, हरगिज नहीं करना है। आदमी की पहले पेट ले लेना, जैसे किसी बेटी की सगाई करने जाते हैं तो पहले पेट ले लेते हैं कि भैया आदमी कैसा है, दो लोगों से पूछ लेते हैं आदमी अच्छा है कि नहीं है। अच्छी तरह से गांव अगर पेट दे देता उसकी कि हाँ आदमी अच्छा, उसी के आप धन निकालोगे। सज्जन आदमी का तो बिना पैसा लिए निकाल दो और दुर्जन का तो करोड़ रुपया दे तो भी मत निकालना भाई, पाप के भागीदार हो जाओगे। इस प्रकार से आप इस साधना को करके आप एक शक्ति को अर्जित कर लेते हो। अब मैं आपको वो मंत्र बता देता हूँ, आधा मंत्र बताऊंगा, क्योंकि आधा मंत्र इसलिए नहीं बताऊंगा भाई, सीधी बात है कि आधा मंत्र बताने से, जो पूरा मंत्र बता देने से क्या होगा कि आप गड़बड़ में किसी का अगर कुछ कर देते हो तो फिर मुश्किल है। अगर आप मुझसे पूछ के ये साधना करते हो तो मैं पहले एक कसम दिलाऊंगा आपको देवी देवताओं को हाजिर नाजिर मान करके, ताकि आपकी सिद्धि गलत आदमी बुरे आदमी के निकालते सिद्धि ध्वस्त हो जाए, खत्म हो जाए, आपके अंदर फिर सिद्धि रहे ही नहीं। और सच्चे आदमी के लिए आप काम करोगे तो उसमें आप पैसे की परवाह नहीं करोगे कि मिला कि नहीं मिला। सच्चा सीधा ईमानदार अच्छा आदमी हो, उसके लिए आप काम करोगे तो आपका भी भला होगा, हमारा भी भला होगा, सबका भला होगा, सबको भगवान कृपा करेगा। तो ऐसा इस प्रकार से मैं इस साधना का आपको आधा मंत्र बता देता हूँ। आधा मंत्र आप दीक्षित होकर के ही ले सकते हैं, ऐसे नहीं ले सकते, क्योंकि जो चीज़ें रिस्की होती है उन्हें पूर्णतया नहीं दिया जा सकता। आधा मंत्र है, ओम नमो यक्षिणी यक्ष का भंडार, कुबेर का भंडार, रतन से भरा हुआ गड़ा, जहां वो पड़ा, बता दो वो स्थान मुझे। आगे और भी मंत्र है, वो आपको हम, अ, कहोगे तो दीक्षित होकर के आप मंत्र को लेकर के साधना कर सकते हो और अपना और जगत का सबका भला कर सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, और यदि पहली बार आप हमारे चैनल पर आए हो चैनल को सब्सक्राइब करना, पास में जो बेल आइकन का बटन है दबा देना, ताकि हमारे ज्ञानवर्धक जानकारी पूर्ण वीडियो सबसे पहले आपके पास आ सके। जय श्री कृष्ण दोस्तों।